हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग करेंगे Syllogism का सेट थ्री। अब आप लोग सोचेंगे ये Syllogism का सेट थ्री किस तरीके से है, तो आपको मैं बता दूं, जब हमने लास्ट टाइम ये कोर्स करवाया था आप लोगों को JK BANK का, तब मैंने दो पार्ट आप लोगों को अपलोड करे थे और मैंने आपको सुबह भी इन्फॉर्म किया था कि आप वो दो पार्ट्स को देख लें, क्योंकि आज मैं आपको जो नया पैटर्न चल रहा है या नया ट्रेंड चल रहा है, जो हमारी कोशिश है कि थर्टी डेज प्लान जो हम ले, लोग लेके आए हैं, उसमें आपको वो चीज़ करवाऊँ जो आजकल आपको एग्जाम में दिख रही हैं। तो बेसिक्स अगर आप लोगों ने नहीं पढ़े तो आप इस आई बटन पे क्लिक करें और आप इस प्लेलिस्ट पे जाके Syllogism की वो टॉपिक देख सकते हैं। तो उसके बाद आप लोग ये अटेम्प्ट कीजिएगा, आपको ये काफ़ी आसानी से समझ आ जाएगा। तो सेट थ्री हम आज करेंगे, जिसमें मैं आपको ओनली फ्यू के केसेस को करवाऊंगा। बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है इसका, बच्चे बहुत सारे घबरा रहे हैं, इतना आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो आज है डे टेन हमारे थर्टी डेज प्लान का। आप लोगों का मॉक टेस्ट सेकंड का एनालिसिस भी आप लोगों को मिल गया है, वो अगर आप लोगों को हमने अपलोड नहीं किया तो वो जल्द ही मिल जाएगा। आप लोगों को आज का दिन दिया गया था ये टेस्ट देने के लिए, तो आप लोगों ने अगर अटैम्प्ट नहीं किया तो आप वो अटैम्प्ट कर लें। इसी के साथ जो लोग कह रहे थे, जिन भी लोगों ने ये क्रैश कोर्स के लिए अप्लाई किया है या जिन लोगों ने ये क्रैश कोर्स लिया है, आपको एक चीज़ बताऊं यहाँ पे, जो आपको वीडियो लेक्चर्स मिल रहे हैं दिन ब दिन, तो उसमें आपको जैसे पहले दिन ही काफ़ी सारे अरिथमेटिक के टॉपिक मिल गए। स्टार्टिंग में आपको वो वीडियो लेक्चर्स मिल रहे हैं जिन पे क्वेश्चन आप लोग स्किप कर देते हैं, क्योंकि अभी एग्जाम को बीस से दिन तीस दिन है। आप वो टॉपिक भी सीख लें, क्योंकि जो डीआई है, नंबर सीरीज़ है, क्वाड्रेटिक है, सिंप्लीफिकेशन है, ये हर कोई करके आता है एग्जाम में। आप लोगों को भी यही पहले अटेम्प्ट करना है, आपको अपनी स्ट्रेटेजी में चेंज नहीं लेके आने। लेकिन अगर आपके पास टाइम है, आपको कोई कंटेंट प्रोवाइड कर रहा है, तो आपको कोशिश करनी है आप वो देखें, क्योंकि अगर आप तीस से चालीस मिनट का जो इनका लेक्चर है वीडियो लेक्चर का, अगर वो देख के पेपर में एक मार्क भी ज़्यादा स्कोर करते हैं बाकियों से, तो वो आपके लिए बहुत कहीं ना कहीं एडवांटेज ही बन के आएगा। तो ये क्रैश कोर्स में आपको सिक्सटी प्लस वीडियो लेक्चर्स जो है वो मिल जाएंगे। टेस्ट सीरीज़ आप लोगों को पता है मिल रही है आप लोगों को, जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज़ ऑलरेडी लेके रखी हुई है उन लोगों को पूरा पे करने की ज़रूरत नहीं है। बारह सौ आपको उसमें डिस्काउंट अलग से मिल जाएगा और ये आपको अराउंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का टोटल मिलेगा क्रैश कोर्स। तो छः सौ रुपये में अगर आपको ये वीडियो लेक्चर्स मिल रहे हैं, आपको इसके साथ एनालिसिस हमारी तरफ से थर्टी डेज प्लान सब कुछ फ्री मिलता रहेगा। तो ये साठ छः सौ रुपये में अगर आपको छः हज़ार से लेके दस हज़ार रुपये की कोचिंग मिल रही है, तो ये किसी भी तरह से आपका लॉस नहीं होगा। तो आप मेरे पे ट्रस्ट कर सकते हैं इस चीज़ को लेके। आप लोगों को चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी। जो टॉपिक आपको लगता है कि अगर ये आपका टाइम कंज्यूमिंग है, आपको समझ नहीं आ रहा, तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। ऐसा कोई भी रूल नहीं है कि आपको वो हर एक चीज़ को करना ही करना है। एग्ज़ाम से दस दिन पहले मैं आपके लिए एक स्ट्रेटेजी लेके आऊँगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि बाकियों से किस तरीके से ज़्यादा अटेम्प्ट करना है।
लोगों ने अभी तक कोड यूज़ नहीं किया तो आप ये कोड यूज़ कर सकते हैं ताकि आपको डिस्काउंट मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चंस पे।
जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन से। मैं आपको चीज़ें सिखाऊंगा जो आज थोड़े से कंसेप्ट आपको यहाँ पे भी मैं बताऊंगा। पहली चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अपने दिमाग में एक चीज़ को रख लीजिए आप, जो आपका ओनली अ फ्यू या ओनली फ्यू होता है इसको आप क्या लेंगे, सम। आपको ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना है, ये सम नॉट होता है, ये सम नॉट होगा या नहीं होगा, सम होगा। जो मैं आपको चीज़ बता रहा हूँ इससे आप लोगों का 100% एक्यूरेसी मेंटेन रहेगी। मैं एग्जांपल्स के साथ यहाँ पे आपको चीज़ करवाऊंगा। ओनली अ फ्यू हो या ओनली फ्यू हो, आपको इसको सिर्फ सम लेके चलना है दिमाग में, ताकि आपको एग्जाम हॉल में कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। तो अब यहाँ पे जो चीज़ें हैं हम उसको उसी तरीके से सॉल्व करते करेंगे आपके सामने। ऑप्शंस आपको पता है क्या होते हैं, तो वो मैंने लिखे नहीं है। Only one, only second, both first and second, neither या आइदर और। तो ये आप लोगों को पता है ऑप्शंस का। अगर आप लोग मेंस प्री के लिए जा रहे हैं, मेंस के लिए जा रहे हैं, मैं मान के चल सकता हूँ। तो चलिए बनाते हैं इसको। Only space, only a few space are titles. तो मैंने आपको क्या बताया, ओनली अ फ्यू को क्या लेना है आप लोगों को, ओनली अ फ्यू को आप लोगों को लेना है सम, ठीक है। A few titles are block. अब यहाँ पे भी सेम मैंने आपको बताया, ओनली हो आ, या फ्यू हो, कुछ भी हो, आपको सिर्फ सम लेके चलना है। तो यहाँ पे क्या बोला है आपको, ब्लॉक। अब यहाँ पे जो एक कंसेप्ट है वो मैं आपको समझाऊंगा। अब यहाँ पे क्या बोला गया है आपको कंक्लूजन में, एटलीस्ट के लिए
के लिए जो चीज़ यूज़ होती है वो हमेशा आपका सम ही होता है। तो आपको इस चीज़ का एक ध्यान रखना है इस क्वेश्चन के बीच।
ब्लॉक आर स्पेसेस. तो क्या ब्लॉक स्पेसेस हैं आपकी बेसिक डायग्राम से? ये आपके नहीं है। ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना, तो ये आपका हो गया फॉल्स, ठीक है, यानी कि जो आपका फर्स्ट है वो फॉलो नहीं करेगा। बात करते हैं सेकंड पे, all spaces being block is a possibility. अब यहाँ पे क्या चीज़ कही गई है आपको ये चीज़ समझनी है। अब यहाँ पे कहा गया है क्या ये सारे जो आपके स्पेस हैं वो ब्लॉक बन सकते हैं, तो ये होगा आपका ट्रू। यहाँ तक आई होप आप लोगों ने निकाल दिया होगा, आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। अब यहाँ पे हम जो चीज़ सीखेंगे उसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पे अगर आपका कंक्लूजन लिखा होता all spaces being titles is a possibility, तब इसका आंसर क्या होता, ये अब आप लोग हमारे को बताएंगे। अगर आपको लिखा होता जितने भी ये स्पेसेस हैं ये अगर आपके टाइटल्स हो सकते हैं तो आपका आंसर क्या होता, तो आपका आंसर होता फॉल्स, यानी कि ये फॉलो नहीं करेगा। रीजन क्या होगा यहाँ पे, अब आप इसको समझिएगा सिंपल। रीजन होगा कि हमें स्टेटमेंट में गिवन है कि सिर्फ कुछ स्पेसेस ऐसी हैं जो आपकी टाइटल्स हैं। आई होप आपको समझ आ रहा है। तो सारी स्पेसेस आप नहीं बना सकते यहाँ पे। कंसेप्ट आपको समझना है, आहिस्ता आहिस्ता जैसे क्वेश्चंस करेंगे आपको क्लियर होता जाएगा। वहीं अगर यहाँ पे आपको लिखा होता कंक्लूजन में
All titles being space is a possibility, क्या सारे टाइटल्स स्पेस हो सकते हैं? तब यहाँ पे आपका आंसर क्या था? ट्रू, क्योंकि यहाँ पे टाइटल्स के बारे में बात नहीं की गई थी स्टेटमेंट में। मैं आपको वापस से एक बार फिर समझा देता हूँ। यहाँ कहा गया है आपको स्पेस के बारे में। इस वर्ड का अब आपको ध्यान देना है किसके लिए कहा गया है, ये कहा गया है स्पेसेस के लिए। तो यहाँ पे ऑल स्पेसेस बीइंग टाइटल्स होता तो आपका आंसर क्या होता है यहाँ पे? फॉल्स। आई होप आपको समझ आया हो। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे, चीज़ें आपको क्लियर होती जाएंगी इस सेशन के एंड में। अब यहाँ पे आपको क्या कहा गया है, यहाँ पे आपको मैंने एक सिंपल भी लिए हैं जिसमें आपको डाउट होते हैं। Some arc are marks, basic diagram आपको आई होप अभी तक समझ आ गई होगी। No mark is a flap, और इसी के साथ कहा गया है no arc is a knight. तो ये आपको पता है कि क्या होते हैं, ये मैंने पहले वीडियोस के लिए भी आपको बताया हुआ था लेक्चर के लिए। तो अब यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे एक चीज़ जो कही गई है वो कही गई है कि कोई भी फ्लैप मार्क नहीं है। अब यहाँ पे ये चीज़ का ध्यान रखना, जिन लोगों ने लेक्चर्स पहले नहीं देखे उनको मैं यहाँ पे रिपीट कर देता हूँ। नो के केस में ऑल्टरनेट डायग्राम बनाए, यानी कि नो का केस जब भी आपके सामने आएगा आपको कोशिश करनी है कि ऑल्टरनेट डायग्राम बनाए इस तरीके से कि आपका ये बन जाए और आपकी ये कंडीशंस भी सेटिस्फाई करे। अगर ये चीज़ बनती है नो के केस में, इस चीज़ को आप लिख लें कहीं पे, आपको बहुत हेल्प होगी। नो के केस में ऑल्टरनेट डायग्राम बनाए, अगर बन गई तो फॉल्स। सिंपल सी लाइन आपको याद रखनी है, नो के केस में ऑल्टरनेट डायग्राम बनाए। अब यहाँ पे क्या कहा गया है कि कोई भी फ्लैप मार्क नहीं है। अगर मैं इसको यहाँ पे बनाने की कोशिश करूं, क्या मैं इसको इस तरीके से बना सकता हूं ऑल्टरनेट डायग्राम में कि कुछ फ्लैप जो है वो मार्क बने? अगर ये बन गए ऑल्टरनेट डायग्राम के अकॉर्डिंग, अगर मैं किसी तरीके से इसको बनाने की कोशिश करूं, मैं यहाँ पे एक बार फिर से बनाने की कोशिश करता हूं। अब यहाँ पे क्या कहा गया है, तो यहाँ पे ये बोला गया है कि कोई भी मार्क जो है वो फ्लैप नहीं है। तो क्या मैं कोई भी फ्लैप को मार्क इस तरीके से बना सकता हूँ कि सम फ्लैप आर मार्क या कुछ भी इस तरीके से कि कोई भी फ्लैप जो है वो मार्क बन सके? तो ये नहीं बन सकता, क्योंकि कहा गया है हमें कि कोई भी मार्क फ्लैप नहीं है, यानी कि ऑल्टरनेट डायग्राम नहीं बन सकती। तो मैंने आपको क्या कहा था, नो के केस में ऑल्टरनेट डायग्राम बनाए, बन गई तो फॉल्स, लेकिन नहीं बन रही तो ये क्या होगा आपका ट्रू, यानी कि ये फॉलो करेगा। बात करते हैं नेक्स्ट पे, अब यहाँ पे क्या कहा गया था आपको, यहाँ पे कहा गया है सम फ्लैप आर नाइट। देखिए जब बेसिक आपकी कोई एक स्टेटमेंट यूज होती है सम फ्लैप्स आर नाइट, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। और जब तक आपको नो या कोई इस तरीके के वर्ड यूज नहीं किए हुए तो आपको अल्टरनेट डायग्राम बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। जो आपका बेसिक डायग्राम से फॉल्स हो रहा है वो आपका फॉल्स ही रहेगा। तो इसका आंसर है आपका स्टेटमेंट 1, ओनली वन फॉलोज। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहाँ पे क्या कहा गया है आप लोगों के लिए, इसमें कहा गया है no tie is a tray, some tray are bike, all bikes are swan. ये आपकी बन गई बेसिक डायग्राम, ठीक है। अब यहां पे क्या कहा गया है कंक्लूजन में, no bike is a tie. अब यहां पे मैंने आपको क्या बोला है, नो के केस में आपको ऑल्टरनेट डायग्राम बनानी है। ऑल्टरनेट डायग्राम बनाने का मकसद क्या है मैं आपको यहां पे सिखाता हूं। यहां पे आप लोगों को बोला गया है कि मान लीजिए मैं इसको इस तरीके से बनाता हूं और मैं इसको यहाँ पे ये जो ऑल्टरनेट डायग्राम को इस तरीके से बनाऊंगा आप लोगों के सामने ही। और मान लीजिए ये कुछ जो बाइक है ये क्या होगी आपकी ट्रे। अब यहाँ पे आप देखिए क्या no tie is a tray बना है, इनके टाई और ट्रे के बीच में कोई रिलेशन है? नहीं है। Some tray are bike, some tray are bike यहाँ पे बन गई है। All bike are swan, all bike are swan. मैंने ऑल्टरनेट डायग्राम बना दी है यहाँ पे और आपके सामने मैंने ये भी बना दिया है सम बाइक आर टाई, यानी कि ऑल्टरनेट डायग्राम मैंने बना दिया है। अब यहाँ पे जो मैंने लाइन बोली थी उसको रिपीट करिए, नो के केस में ऑल्टरनेट डायग्राम बनाएं, अगर बन गई तो फॉल्स, यानी कि ये फॉलो नहीं करेगा, ये आपका फॉल्स हो जाएगा, यानी कि कुछ बाइक जो है आपकी वो टाई बन सकती है, ऐसा कोई कंक्लूजन नहीं है। बात करते हैं सेकंड पे, सम स्वैन्स आर ट्रे। अब यहाँ पे आपको ऑल्टरनेट डायग्राम नहीं देखनी, सम के केस में आपको बेसिक डायग्राम को ही देखना है जो हमने पहले बनाई थी। अब यहाँ पे क्या कहा गया है, क्या कुछ स्वैन ट्रे हैं, तो ये जो पार्ट है आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये आपका स्वैन ही है, तो आपका ये क्या होगा, ट्रू। आई होप आपको चीज़ें समझ आ रही होंगी। Syllogism बहुत ईजी है, इसमें बस आप लोगों को अपना दिमाग नहीं लगाना, जो चीज़ें आपको दी गई हैं आपको बस वही अटेम्प्ट करनी है। बात करते हैं नेक्स्ट पे। अब वापस से केस आया है आपका only a few thunders are lightning. Only a few के केस में मैंने आपको क्या बोला, सिंपल सम लेके चलेंगे, some thunders are lightning, some lightning are clouds और ऑल लाइटनिंग्स आर स्काइज। मैंने इसको इस तरीके से बना दिया। आई होप आपको समझ आ रहा होगा क्या बनाया है। अब यहां पे क्या कहा गया है, तो अब यहां पे हम देखेंगे इसमें कहा गया है all skies can never
be clouds. अब यहाँ पे हमें जिस चीज़ का ध्यान रखना है इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए, तो वो है यहाँ पे
कि जितना भी ये स्काइज हैं ये कभी भी सारे के सारे क्लाउड नहीं बन सकते। इसको मैं अब आपके सामने अगर बनाने की कोशिश करूं इस तरीके से, या फिर मैं इसको इस तरीके से बनाऊं, एक ऑल्टरनेट ही हमें बनाना है। कोशिश क्या करूंगा, पहले मैं इसको बनाने की कोशिश करूंगा। अगर मैंने बना दिया ऑल स्काइज आर क्लाउड, ठीक है, यहाँ पे मैंने ये बना दिया। उसके बाद क्या कहा गया था, और लाइटनिंग आर स्काइज, मैंने ये भी बना दिया। और सम लाइटनिंग आर क्लाउड्स, और मैंने यहाँ पे ये क्लाउड्स भी बना दिया। और only a few thunders are lightning. एक सेकेंड, ये कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गया, मैं आपको एक बार फिर से इसको समझाता हूँ ताकि क्लियर रहे आपको। All skies can never be cloud कहा गया है। अब यहाँ पे मैं क्या कोशिश करूँगा कि मैं सारे स्काइज को क्या बनाऊँ, पहले क्लाउड, उसके बाद अब यहाँ पे जो स्टेटमेंट दी है हम कोशिश करेंगे इसको इस तरीके से बनाने की। और लाइटनिंग आर स्काइज, तो मैंने कहीं यहाँ पे ही आपकी लाइटनिंग भी बना दी। सम लाइटनिंग आर क्लाउड्स, तो ये अब आपकी सम लाइटनिंग्स आर क्लाउड भी बन रही हैं, या फिर हम इसको किसी और तरीके से बना दें। तो ये जो आप देख रहे हैं चीज़ें, ये आपका बन सकता है। तो आंसर क्या होगा अब यहाँ पे, अब आप लोग मुझे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 में देख के बताएंगे कि क्या सारे स्काइज क्लाउड नहीं बन सकते, ये बन सकते हैं। तो ये वर्ड का ध्यान रखना है, ये होगा आपका फॉल्स। बात करते हैं हम कंक्लूजन नंबर सेकंड की। पहले एक बार फिर से इसकी बेसिक डायग्राम बना दे। Only a few thunder are lightning, some lightning are clouds, all lightning are skies, तो ये हमने बनाया था। बात करते हैं next, some skies are cloud. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो स्काइज है ये भी हैं और ये क्लाउड्स भी हैं, तो ये आपका ट्रू, यानी कि ओनली सेकंड इसका फॉलो करेगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे। अब ये क्या किस तरीके से करने हैं क्वेश्चंस को, I hope
आप लोगों को समझ आया होगा। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में। यहाँ कहा गया है all mark are deal, no deal,
deal is a grape, और यहाँ पे कहा गया है ऑल स्टूल्स आर मार्क. तो इस तरीके से मैंने ये डायग्राम बना दी। जल्द से जल्द बेसिक डायग्राम आपको बनानी है within 4 to 5 second question read करते करते ही। अब क्या कहा गया है कि जितने भी स्टूल्स हैं वो डील हैं, तो क्या ये आपका बन रहा है, सारे के सारे स्टूल्स आपके डील में बन रहे हैं, तो ये आपका सही है, तो इसको आप लोग ट्रू कह सकते हैं। सम डील्स आर मार्क, अब क्या कुछ डील्स मार्क हैं, तो ये जो सारी की सारी अगर हम बात करें डील है तो ये मार्क भी है, तो ये आपका क्या होगा, बोथ 1 एंड 2। बहुत सिंपल है, बेसिक। आप लोगों को ओनली फ्यू का कई सारे बच्चों को डर लग रहा है, लेकिन इतना डरने की ज़रूरत है नहीं, काफ़ी बेसिक है। अगर आप लोगों को बेसिक चीज़ें आती हैं तो आप लोग इसका जल्द से जल्द आंसर कर सकते हैं।
All globes are fan. अब यहाँ पे इसको हम इस तरीके से बनाएंगे। क्या कहा गया है, सारी की सारी जो सीडीज हैं वो क्या है आपकी globe. All globe are fan, no slab is a fan. तो ये आपकी बन गई यहाँ पे basic diagram. Some globes being slab is a possibility. अब आप मुझे एक चीज़ बताएं, जब मैंने कहा है ये पूरा का पूरा जो आप ब्लॉक देख रहे हैं यहाँ पे अपने सामने, अगर ये पूरा का पूरा जो ब्लॉक है ये स्लैब नहीं है तो क्या ये जो एक छोटा सा पार्ट है ये स्लैब हो सकता है? तो ये कोई चांस ही नहीं बनता। तो आपको दिख रहा है यहाँ पे कि कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। बात करते हैं नेक्स्ट पे, सम फैंस आर सीडी। तो some fans are CD, same चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये सारा जो है ये आपका फ़ैन है और यही आपकी सीडी है, तो कुछ फ़ैन आपके सीडी हो सकती है। तो ये सिंपल आपका क्या हो जाएगा, ट्रू। आई होप आपको चीज़ें answer. All tails are rig, पहले कहा गया है all pints, all pints are tails, all tails are rigs, no rig is a stone. Same मिलता जुलता क्वेश्चन पहले की तरह। अब यहाँ पे क्या कहा गया है आपको देखना है, no pint is a stone. अब यहाँ पे आप एक चीज़ देखें, अब आपको इतना होना चाहिए कि आपको हर बार ऑल्टरनेट डायग्राम बनाने की भी ज़रूरत ना पड़े। नो के केस में ऑल्टरनेट डायग्राम मैंने आपको कहा है बनाने के लिए, तो यहाँ पे अगर मैं ऑल्टरनेट डायग्राम बना सकता हूँ जिसमें ये सारी कंडीशंस भी सेटिस्फाई करें और ये आपका जो है some pint is a stone बन जाए। ऑल्टरनेट डायग्राम से मतलब यही है कि हमें कोशिश करनी है बनाने की। तो some pint is a stone अगर हम बना लेंगे तो ये आपकी ऑल्टरनेट डायग्राम बन जाएगी, तो ये आपका फॉल्स हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसको नहीं बना पाएंगे तो ये आपका सही हो जाएगा। अब क्या केस है, नो के केस में हमें क्या बनानी है, हमें कोशिश करना है ऑल्टरनेट डायग्राम, यानी कि some pint is a stone हमें बनाने की कोशिश करनी है। नो के केस में ऑल्टरनेट डायग्राम बनाए, अगर बन गई तो फॉल्स, अगर हम ये बनाने में सक्सेसफुल हुए तो ये स्टेटमेंट कंक्लूजन आपका फॉल्स हो जाएगा। क्या some pint is a stone हम बना सकते हैं? तो ये हम नहीं बना सकते। सामने सामने हमें दिख रहा है कि पूरा ब्लॉक जो है वो यहाँ पे नहीं होगा, जो हमारा यहाँ पे स्टोन है वो ये पूरा ब्लॉक नहीं होगा और पिंट इसी का ही पार्ट है, तो ये नहीं बन सकता, यानी कि ये हम ऑल्टरनेट डायग्राम नहीं बना सकते, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ट्रू। ऑल्टरनेट डायग्राम, डायग्राम नहीं बना पाएंगे तो मतलब no pint is a stone सही है।
Same no tail is a stone. अब आपको क्या करना है, वापस से कोशिश करनी
करनी है कि हम इसको इस तरीके से बना सकें कि some tail is a stone, और हमें कोशिश करनी है कि यहाँ पे हम देख सकें कि क्या
यानी कि आपने ऑल्टरनेट डायग्राम बना दी है तो आपका ये हो जाएगा फॉल्स। अगर आप ये नहीं बना पाएंगे तो ये आपकी स्टेटमेंट हो जाएगी ट्रू। इसको जब दो तीन बार वीडियो को रिवाइंड करके देखें आपको समझ आ जाएगा। अब क्या हम no tail is a stone बना और some tail is a stone यहाँ पे बना सकते हैं? हम नहीं बना सकते, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, आपका नहीं बन सकता, यानी कि ऑल्टरनेट डायग्राम नहीं बन सकती। जब नो के केस में ऑल्टरनेट डायग्राम बन जाती है तो फॉल्स होता है, अगर नहीं बनती तो ये भी आपका हो जाएगा ट्रू, यानी कि आंसर होगा आपका कंक्लूजन 1 एंड 2 बोथ। अब ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है आप लोगों के लिए, बहुत ही अच्छा है। इसको मैं आपको करने का मौका दूंगा क्योंकि इसमें आप लोगों को जो मेजॉरिटी बच्चे क्वेश्चन गलत करते हैं पेपर में इसी वजह से करते हैं, तो यहाँ पे आपके सारे के सारे डाउट क्लियर होंगे। आप इसको एक बार बनाएं, उसके बाद मैं आपको इसको समझाऊंगा किस तरीके से करना है। ओनली अ फ्यू के केस में मैंने आपको क्या बोला, some car are submarine, only a few यानी कि सम स्टेक्स आर सबमरीन. अब यहाँ पे आप, आपने यहाँ पे देखा है ये होगा आपका स्टेक्स। हम वापस से एक बार इसको बना लेते हैं। आप I hope आप लोगों ने अभी तक आंसर कर दिया होगा इसका क्या होगा, सम कार आर सबमरीन और some submarine stakes are submarine. यहाँ पे हमने ये बना दिया। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे इसको किस तरीके से करना है। अब क्या बोला है यहाँ पे, सम स्केट्स आर कार. पहली चीज़ मैंने आपको बताया सम के केस में बेसिक ही डायग्राम देखनी है, कोई रिलेशन स्टेक और कार के बीच में नहीं है, तो ये हो गया आपका फॉल्स। ठीक है, अब यहाँ पे आओ नीचे ऑप्शन नंबर सेकंड पे, ऑल कार
नेवर बी सबमरीन। अब यहाँ पे क्या कहा गया है, हमें जो चीज़ देखनी है वो ये देखना है कि क्या सारी कार,
ये जो कार है ये कहा गया है सबमरीन के लिए, तो ये हम इसमें अगर बनाएं ऑल्टरनेट डायग्राम, हम इसको इस तरीके से बना सकते हैं, कार सबमरीन और यहाँ पे आ गया आपका स्टेक। आप लोग क्या कहेंगे, ये तो बन सकती है, यानी कि ये है फॉल्स। लेकिन अब यहाँ पे आपको पॉइंट को ध्यान में रखना है जो मैंने आपको पहले समझाया। अब यहाँ पे आपका जो ओनली अ फ्यू का कंसेप्ट बच्चों को कंफ्यूज करता है वो ये है, यहाँ पे बोला क्या गया है स्टेटमेंट में, यहाँ पे आपको क्लियरली मेंशन किया गया है कि सिर्फ कुछ कार्स ही सबमरीन हैं, यानी कि only a few cars are submarine. अब ये जो केस है ये आपका यहाँ पे बन ही नहीं सकता, यानी कि ये आप नहीं बना सकते, तो ये आपका क्या होगा, ये होगा आपका ट्रू। आई होप समझ आई। आप ये केस नहीं बना सकते क्योंकि कहा गया है कि सिर्फ कुछ ही कार्स हैं जो सबमरीन हैं, आप हर ऑल कार्स को सबमरीन नहीं कह सकते यहाँ पे। तो ये आपको चीज़ समझनी है। यही एक कंसेप्ट है इसमें ओनली के केसेस में, जो ओनली फ्यू के केसेस में आता है, यही कंसेप्ट बच्चों को कंफ्यूज करता है और बच्चे गड़बड़ करते हैं। अगर यहाँ पे आपको लिखा होता, अब वापस से हम ऑप्शन नंबर 3 पे आते हैं, all skates being submarine is a possibility. अब यहाँ पे आप देखें all skates being submarine is a possibility. अब यहाँ पे आपको वापस से ये लाइन को पढ़ना है। क्या कहा गया था, सिर्फ कुछ स्टेक इस तरीके से है, यानी कि अगर मैं बात करूं ओनली अ फ्यू स्टेक, कुछ स्टेक ही सिर्फ सबमरीन है, तो क्या आपके सारे स्केट सबमरीन बन सकते हैं? तो ये नहीं बन सकते। अगर यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिए होते और
Submarine being skate is a possibility, अगर हमें ये कहा गया होता यहाँ पे कि जो सबमरीन है वो स्केट हो सकते हैं तो ये आपका ट्रू होता, लेकिन यहाँ पे क्या।
यहाँ पे आपको बोला गया गया था, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ख़राब हो गया, मैं आपको क्लियर करके समझाता हूँ। Only a few car are submarine, only a few skates are submarine. अब यहाँ पे आपको चीज़ का ध्यान रखना है, आपको सबसे पहले जो ध्यान रखना है वो ये रखना है कि आपको बोला क्या गया है। अगर आपको बोला गया है यहाँ पे कि सिर्फ कुछ कार ही सबमरीन है, only a few car are submarine, और आपको ऑप्शन में दिया जाए कि क्या सारी कार सबमरीन हो सकती है, all cars can be submarine, तो वो नहीं हो सकती। तो ये आपको ध्यान रखना है, यही एक कंसेप्ट है। इस एग्जाम्पल को आप लोग लिख लें या याद कर लें, यही चीज़ एग्जाम में गलत होती है। Only a few skates are submarine कहा गया है, only a few skates are submarine कहा गया, और आपको यहाँ क्या कहा गया था कि सारी स्केट सबमरीन हो सकती है, तो वो नहीं हो सकती क्योंकि स्टेटमेंट में ये कहा गया है कि सिर्फ कुछ स्टेट स्केट्स ही सबमरीन है। तो ये एक सिंपल सा कंसेप्ट आपका ओनली अ फ्यू का है। इसको बार बार देखें वीडियो को, आपको याद हो जाएगा, समझ आ जाएगा। इस एग्जाम्पल को लिख लें। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे। ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर 8 ही था समझाने वाला। All shoots are bulls, all figs are shoot. हम इसको यहीं पे कहीं पे बना सकते हैं, इसको हम थोड़ा क्लियर बनाएंगे ताकि क्लियर रहे चीज़ें। All barns are figs, all figs are shoots, all shoots are bulls. Clear है? अब बोला गया है कि सारे शूट जो हैं वो आपके बान हैं, तो क्या सारे शूट आपके बान हैं? तो ये नहीं है। तो आपका ये क्या हो जाएगा, सीधा सीधा आपका फॉल्स। बात करते हैं यहाँ पे ऑल बार्न्स आर बुल्स, तो क्या ये जितने भी बार्न्स हैं ये सारे बुल्स हैं? तो ये सारे।
नंबर 8 में था, जिसमें बहुत सारे बच्चे एग्जाम में गलती करते हैं। सम रूम्स आर गिग्स, जिनको समझ नहीं आया उनको मैं वापस से समझा दूंगा, कोई बात नहीं। सम गिग्स आर लेग्स और लेग्स आर कवर्स। अब यहाँ पे क्या है, सम रूम्स आर लेग, क्या कुछ रूम जो हैं आपके लेग हैं, कोई सम के बीच में रिलेशन है डायरेक्ट, तो वो नहीं है, तो ये आपका हो जाएगा false. Some covers are gigs, some covers are gigs, तो ये जो पार्ट आप देख रहे हैं ये कवर्स का भी है और ये गिग्स का भी है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे, आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, ये आप लोगों का होमवर्क है, इसको आप लोग बताएं कि इसका आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। आई होप मैंने आपको जो चीज़ आज समझानी थी वो आप लोगों को कहीं ना कहीं समझ आई होगी। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आप लोगों का। क्वेश्चन नंबर 12 भी आप लोगों का होमवर्क है, आप लोग ये दोनों देखें, कमेंट करें आंसर क्या होगा। जिन लोगों को समझ नहीं आया है वो कमेंट बॉक्स में ही लिख दें, मैं आपको और एग्जाम्पल्स ला के समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ये 3 से 5 मार्क्स का आ रहा है आजकल और ओनली फ्यू के केसेस आपको दिख रहे हैं। ओनली फ्यू का केस कुछ भी नहीं है, आपको सिर्फ सम लेके इसको करना है, आपका आंसर आ जाएगा। जो आपने ये देखा क्वेश्चन नंबर 8, यही एक क्वेश्चन इसी ही फॉर्मेट का आता है एग्जाम में, जो आपको कंफ्यूज करता है बहुत ज़्यादा। तो ये भी मैंने आपको समझा दिया है यहाँ पे, वापस से एक बार मैं आपको बता देता हूँ। जब आपको कहा गया है कि सिर्फ only a few cars are submarine, और अगर आपको पूछा जाए all cars being submarine is a possibility, तो वो पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये वर्ड का मतलब आपको समझना होगा, ओनली अ फ्यू कहा गया है। सेम सम की अप्रोच से भी अगर आप करते तो आपका हो जाता। तो ये कंफ्यूजन आपको
दूर करने का ही हमारा सिर्फ एक मोटिव था यहाँ पे, और आई होप हम लोग इसमें कहीं ना कहीं सक्सेसफुल रहे होंगे। कल आपको लेक्चर मिल जाए।
क्वाड्रेटिक सिंप्लीफिकेशन और नंबर सीरीज की इकलौती एक ही वीडियो में सारी चीज़ें करवाने की, क्योंकि टाइम कम है। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys, bye bye, take care, all the best, तैयारी करते रहे।